नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि वर्टिकाम प्लस टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, वर्टिकाम प्लस टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और वर्टिकाम प्लस टैबलेट की वज़े स क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी discuss करेंगे कि Verticam Plus Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। Verticam Plus एक brand name है। Verticam Plus Tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है। Verticam Plus Tablet के अंदर salt composition sinarzin 20 mg और diamond hydrinate 40 mg होता है। Verticam Plus Tablet का उपयोग चक्कर आने की समस्या को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा Verticam Plus Tablet का उपयोग सफर में जी मिचलाना, उल्ती आना या उल्ती आने का मन होना आदी समस्याओं को रोकने के लिए या ठीक करने के लिए भी Verticam Plus Tablet का उपयोग किया जाता है। Side Effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Verticam Plus Tablet की वज़ह से कोई Side Effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Verticam Plus Tablet की वज़ह से कुछ Side Effects हो सकते हैं। जैसे बदहजमी होना, सिरदर्ध होना, नीन ज्यादा आना, मुँ में सुखापन होना, पेट में दर्ध होना और पेट में बेचैनी हो सकती है। अब हम डिसकस करेंगे की Verticam Plus Tablet को कैसे लेना recommended होता है। Verticam Plus Tablet को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है। आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर Verticam Plus Tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। Verticam Plus Tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि Verticam Plus Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। Verticam Plus Tablet के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए। और Verticam Plus Tablet को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए। और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए। जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है। क्योंकि Verticam Plus Tablet को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नीन ज्यादा आ सकती है। पार्किनसन्स डिजीस होने पर और लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर Verticam Plus Tablet को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है। इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सला के बिना Verticam Plus Tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Verticam Plus Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।